दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्त, हम लोग बिल्कुल सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, कहीं से भी कोई शंका की गुंजाइश नहीं है। जो जो कमिटमेंट हुए हैं या हो रहे हैं वे सभी के सभी पूरे हो रहे हैं। Onpassive मैनेजमेंट बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है एंड जो भी प्रोडक्ट के अंदर फीचर्स या उसके क्वालिटी बताए गए हैं वे सबके सब मौजूद हैं उसके अंदर। बस प्रॉपर तरीके से अभी फंक्शनेबल नहीं हो रहा है, बट है बहुत ही बढ़िया और बेहतर। थोड़ा और वक्त लग सकता है सारे फंक्शन को प्रॉपर तरीके से काम करने में। जैसे हमारे ओमेल के अंदर वॉइस एंड वीडियो क्वालिटी भी इसके अंदर मौजूद है, लेकिन अभी अनफंक्शनेबल है। हमें थोड़ा वक्त देना होगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। टेक टीम द्वारा कंटिन्यू मेंटेनेंस एंड अपग्रेडेशन पर काम चल रहे हैं। हमें कुछ भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, जो भी होगा बढ़िया होगा, बस भरोसा रखिए। अभी हाल ही में जो ग्लोबली प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था, कई सारे टीवी चैनल के जरिए Onpassive के लॉन्चिंग को दिखाया जा रहा है, ओमेल ओनेट के लॉन्चिंग को दिखाया जा रहा है। धीरे धीरे सारे काम हो रहे हैं। अब इसे एकाएक आसमान के बुलंदियों पर देखने के लिए हमें थोड़ा वक्त देना होगा। Onpassive को दुनिया का नंबर वन ऑर्गेनाइजेशन बनना ही बनना है, बस थोड़ा इंतजार करना होगा हमें। हालाँकि इतना कुछ होने और देखने के बाद भी कुछ फाउंडर्स अभी भी असमंजस की स्थिति में हैं कि पता नहीं हमारे उन सपनों का, उन उम्मीदों का क्या होगा जो हमने इससे संजो लिए हैं। वे ओमेल पर जा रहे हैं, ओनेट ओपन कर रहे हैं एंड स्मूथली वर्क नहीं करने की वजह से या सभी फीचर्स फंक्शन में ना रहने की वजह से वे परेशान हो रहे हैं, निराश हो रहे हैं कि बताया जा रहा था कि सभी प्रोडक्ट एआई टेक्नोलॉजी बेस्ड रहने वाले हैं, यह तो पहले से मार्केट में अवेलेबल प्रोडक्ट की तरह भी काम नहीं कर रहा है। पता नहीं हमारे फ्यूचर का क्या होगा, क्योंकि हमारे सारे अचीवमेंट इसके प्रोडक्ट्स पर ही डिपेंड हैं। अगर प्रोडक्ट ही नहीं चलेगा तो काहे का यूजर्स, काहे का रिसेलर्स। दोस्त, बहुत सारे फाउंडर्स के फोन कॉल इसके रिगार्डिंग भी आ रहे हैं, क्योंकि सभी को टेक्निकल नॉलेज नहीं है, आईटी से हर कोई नहीं है, वे घबराने लगते हैं। दोस्त, बस प्रोसेस को एंजॉय करते रहिए, सारा कुछ सही होगा। international लेवल पर इसके प्रचार प्रसार हो रहे हैं, अब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होने लगा है, सारे देश दुनिया जानने लगे Onpassive को। इतने बड़े लेवल पर मार्केटिंग कैंपेन चल रहा है, एडवर्टीजमेंट हो रहे हैं, क्या इसलिए कि कैसा भी प्रोडक्ट बना के मूव कर दे मार्केट में? नहीं दोस्त, इन सबके पीछे बहुत बड़ी प्लानिंग है Onpassive management and CEO mister S के। वे Onpassive के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के साथ साथ सभी फाउंडर्स के कामयाबी के लिए भी सीरियस एंड सजग हैं। Onpassive एंड इसके प्रोडक्ट के बारे में दुनिया को बताने के लिए क्यों करोड़ों डॉलर खर्च हो रहे हैं? आपको क्या लगता है B I N sports Burj Khalifa पर फ्री में एड चल रहे होंगे? इसके पीछे बहुत बड़ा अमाउंट खर्च होते होंगे। क्या ये पैसे पानी में बहाए जा रहे हैं? क्या इसके कोई बेनिफिट्स नहीं है? दोस्त, इन सब के बेनिफिट्स देखने के लिए थोड़ा वेट करिए, सब कुछ सामने आने वाला है। और ये सब देखने के लिए हमें बहुत अधिक वेट भी नहीं करना है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट के अनुसार 5 दिसंबर को हमारा ओ कनेक्ट आ रहा है एंड 9 या 10 दिसंबर से बी I N sports पर हमारे पेड प्रोडक्ट के ऐड चलने हैं, मार्केटिंग कैंपेन होने हैं। जब वो कनेक्ट के बारे में, उसके एक एक फीचर्स के बारे में, उसके अद्भुत क्षमता के बारे में दुनिया के अरबों इंटरनेट यूजर्स जानेंगे, सोचिए क्या होगा, कितने अधिक ट्रैफिक आएंगे। अभी बस देखते जाइए क्या क्या हो रहा है। बहुत बड़ा चेंजिंग नजर आने वाला है Onpassive में एंड सभी फाउंडर्स में भी। इसके लिए बस थोड़ा इंतजार करना होगा हमें। दिसंबर में ही हम बहुत सारा कुछ देखने वाले हैं, बहुत कुछ बदलने वाला है और वह भी अचानक से, क्योंकि इसके सिर्फ एक प्रोडक्ट वायरल होने भर की देर है। यकीन करिए दोस्त, हम सफलता संभाल नहीं पाएंगे, इतना बड़ा लेवल होगा उसका, इतने बड़े आकार में होगा वो, जबकि इसके सारे के सारे प्रोडक्ट वर्ल्ड लेवल पर वायरल होने वाले हैं। सोचिए क्या होगा, कैसा होगा हमारा जीवन, कैसा होगा हमारा लाइफ स्टाइल, कितना बड़ा होगा हमारा साम्राज्य, वैल्यू कितने बड़े होंगे हमारे। बस थोड़ा बड़ा सोचने का हमें प्रयास करना होगा। संकुचित नजरों से हम Onpassive को देखेंगे तो यह हमेशा छोटा ही नजर आएगा, बट बड़े सोच के साथ हम खुली नजरों से इसे देखने का प्रयास करें तो यह दुनिया में सबसे बड़ा नजर आएगा। यह हम पर डिपेंड करता है कि हम किस नजरिए से देख रहे हैं Onpassive को या इसके प्रोडक्ट्स को। दोस्त, हमने तो सिर्फ अपनी उम्मीदें और सपने ही संजोए हैं इससे। सीईओ मिस्टर एस ने तो अपनी जान तक लगा दिया है इसमें। आखिर वे क्यों हमसे बार बार कहते हैं कि डू और डाई, करो या मरो? उनके द्वारा बार बार कहे जाने वाले इन शब्दों के अर्थ को डीपली समझना पड़ेगा हमें। वर्ल्ड लेवल पर मार्केटिंग कैंपेन होने लगे, एडवर्टीजमेंट होने लगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस होने लगे, कई offices, data centre, innovative labs, हजारों साइंटिस्ट, एम्प्लॉई, इतना कुछ होने और करने के बाद अगर Onpassive सक्सेस नहीं हुआ तो हमारी तो सिर्फ उम्मीदें और सपने भर ही टूटेंगे। पर सीईओ मिस्टर एस का क्या होगा, आपने कभी सोचा है? जो इंसान अपना जी जान लगा दिया है इस मिशन को कामयाब होने के लिए, उसके ऊपर क्या बीतेगी, उसके क्या क्या टूटेंगे, कितना कुछ खोएगा, कितना कुछ बिखरेगा, आपने कभी सोचा है इस बारे में? Onpassive के सक्सेस एंड फेलियर के संदर्भ में ही वे हमसे बार बार अपने लिए डू और डाई शब्द को यूज करते हैं। इतना कुछ ग्लोबली होने के बाद अगर उनका मिशन कामयाब नहीं हुआ तो वे रह जाएंगे कहीं के, उनका मान प्रतिष्ठा रह जाएगा देश दुनिया में। इसलिए दोस्त बिल्कुल निश्चिंत रहिए, जितनी हमें चिंता है, हमें फिक्र है Onpassive या खुद के सक्सेस को लेकर, उससे लाखों गुना अधिक फिक्र सीईओ मिस्टर एस को है। इसलिए मैं बार बार कहता भी हूं, हमें चिंता नहीं उनकी, उन्हें चिंता हमारी है। जहां एक सीईओ इस लेवल से सोच रहा हो अपनी कंपनी एंड अपने फाउंडर्स के बारे में, वहां थोड़ा भी शक करना किसी पाप से कम नहीं है। उन्हें इत्मीनान से हम काम करने दें और एक एक प्रोसेस को एंजॉय करते हुए, चीजों को देखते हुए, सीखते हुए आगे बढ़ते रहें, इस विश्वास के साथ कि यहाँ हंड्रेड परसेंट हमारे लाइफ चेंज होने हैं या हंड्रेड परसेंट हमें बड़ी सफलता मिलने हैं। दोस्त, जहां डंके के चोट पर शंखनाद करते हुए एक एक काम हो रहे हैं, वहां अपने सक्सेस को लेकर किसी भी तरह के नेगेटिव बातें सोचना किसी भी एंगल से सही नहीं है। बस इतना समझ लीजिए, जिसे समेटना होगा वह इतने बड़े लेवल पर इतना कुछ तामझाम क्यों करेगा। Onpassive में फाउंडर्स पोजीशन के लिए जो पैसा गया है, उससे अधिक तो अभी तक खर्च हो गए होंगे। ये data centre, innovative labs, office, employee, ये सब फ्री के नहीं है, सब पर अच्छे खासे अमाउंट खर्च हुए होंगे एंड हो रहे हैं। हमें एक एक चीजों को समझने का प्रयास करना होगा। कुछ चीजें अभी प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा है तो करने लगेगा, धैर्य रखें दोस्त। फाउंडर्स को जो जो प्रॉब्लम आ रहे हैं सभी के बारे में सीईओ मिस्टर एस को पता है, चीजों को ठीक किया जा रहा है। ओमेल क्रिएट करने को लेकर एंड Onpassive इकोसिस्टम को लेकर कुछ फाउंडर्स अभी भी परेशान हैं, बट उन्हें जरा भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है। मार्टी डिगामो के कहने के अनुसार अभी तक लगभग 4 लाख फाउंडर्स रजिस्टर्ड कर लिए हैं, बाकी के प्रयास में लगे हैं। कुछ फाउंडर्स ने कुछ गलतियां भी करी हैं, बट किसी को भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। हैदराबाद टेक्निकल टीम द्वारा सब कुछ ठीक किया जा रहा है, उसे सुधारा जा रहा है। इजली रूप में चीजों को लेना है, घबराना बिल्कुल भी नहीं है। एक एक फाउंडर्स के रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होंगे, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। Onpassive सभी फाउंडर्स को साथ लेकर चलने वाला कॉन्सेप्ट है, कोई भी छूटेगा नहीं, बस भरोसा रखें। वो फाउंडर्स को लॉगिन करें, वहां बैक ऑफिस पर ऑप्शन होगा register to Onpassive ecosystem, उससे क्लिक करें, उसका रजिस्टर पेज ओपन हो जाएगा, उसको सही तरीके से फिलअप करें एंड अपना ओमेल अकाउंट बना लें। इसके बाद आप इकोसिस्टम Onpassive कॉम पर जाएं, वहां आपका ओमेल एंड पासवर्ड मांगेगा, वहां फिलअप करें एंड लॉगिन कर दें, आप आसानी से इकोसिस्टम में इंटर कर जाएंगे। बहुत सारे वीडियोज भी उपलब्ध हैं इसके लिए, वहां से भी सीख समझकर आप आसानी से अपना ओमेल अकाउंट बना सकते हैं एंड इकोसिस्टम को लॉगिन कर सकते हैं। इसके लिए आप चाहें तो किसी ऐसे फाउंडर्स मित्र का हेल्प भी ले सकते हैं जिसने प्रैक्टिकली खुद का ओमेल क्रिएट कर लिया है एंड ओईएस को लॉगिन कर रहा है। आप फोन के द्वारा व्हाट्सएप के जरिए भी हेल्प ले सकते हैं। हालांकि प्रोसेस बहुत ही इजी है, एक दो बार ट्राई करिएगा, हो जाएगा। आप जैसे ही रजिस्टर पेज ओपन करिएगा, सबसे पहले ऊपर में आपका first name and last name fill up हुआ नजर आएगा, आपका ओमेल भी फिलअप हुआ नजर आएगा। हालांकि ये एडिट फॉर्म में है, आप चाहें तो इसमें अपना चेंज भी कर सकते हैं या उसे ही रहने दें। अब उसके बाद वाले कॉलम में आपको पासवर्ड बनाने हैं, फिर वही कंफर्म पासवर्ड में फिलअप कर देना है। फिर अल्टरनेट ईमेल में अपना वह ईमेल डालिए जिस पे ओटीपी चला जाए, वो फाउंडर्स का अपना ईमेल आप वहां दे सकते हैं। फिर वेरीफाई को क्लिक करिए, ओटीपी जाएगा आपके मेल पर, वहां से कॉपी करिए, फिर यहां लाके पेस्ट कर दीजिए। वेरीफाई पर फिर एक बार क्लिक कर दीजिए, फिर country name and mobile number डाल दीजिए, फिर नीचे जो ऑप्शन है रजिस्टर टू ओमेल उससे क्लिक कर दीजिए और थोड़ा वेट करिए, सक्सेस हो जाएगा। नहीं हुआ तो दोबारा कीजिए, हो जाएगा। आप बिल्कुल जीत रहे हैं दोस्त, हम सभी जीत रहे हैं। आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्त, धन्यवाद।